साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग Vision IAS कोचिंग संस्था के द्वारा जो न्यूज़ टुडे शीर्षक से डेली करंट अफेयर प्रोवाइड किया जाता है उसको यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं। तो आज का पहला टॉपिक है इसमें कि भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने पहली भारत मध्य एशिया बैठक में कहा कि मध्य एशियाई देशों के साथ कनेक्टिविटी भारत की प्रमुख प्राथमिकता बनी हुई है। यह बैठक कब हुई है? तो यह बैठक जो है 6 दिसंबर 2022 को नई दिल्ली में हुई है और इस बैठक के दौरान इस बात पर सहमत बनी है कि प्रत्येक दो वर्ष पर इस तरह की बैठक आयोजित की जाएगी। यह बैठक ऐसे समय में आयोजित हुई है जब भारत और मध्य एशिया क्षेत्र के देशों के बीच राजनीतिक राजनयिक संबंधों की स्थापना की तीसवीं वर्षगांठ जो है वो मनाई जा रही है। मध्य एशिया क्षेत्र के देशों या इस क्षेत्र के जो देश हैं वो 1990 के दशक में स्वतंत्र हुए थे। इसके बाद से इन देशों के साथ भारत के संबंध धीरे-धीरे मजबूत हो रहे हैं। इससे पहले जनवरी 2022 में प्रधानमंत्री ने वर्चुअल प्रारूप में प्रथम भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन की मेजबानी की थी। मध्य एशिया क्षेत्र के महत्व के बारे में बात करें तो सुरक्षा के संदर्भ में देखें तो धार्मिक अतिवाद, कट्टरवाद, नशीले पदार्थों की तस्करी आदि इस क्षेत्र के समाजों और क्षेत्रीय स्थिरता के समक्ष चुनौतियां पैदा करते हैं। साथ ही आर्थिक क्षेत्र की यदि बात करें तो ये सभी देश यूरोप, यूरेनियम, सोना एवं गैस जैसे समृद्ध खनिजों से समृद्ध है। यह क्षेत्र जल विद्युत संसाधनों से भी संपन्न है। वहीं सांस्कृतिक दृष्टिकोण से देखें तो भारत जो है सिल्क रूट अर्थात रेशम मार्ग के माध्यम से इन देशों के साथ ऐतिहासिक संबंधों को साझा करता है। सिल्क रूट के माध्यम से बौद्ध धर्म इस क्षेत्र में प्रस्तावित हुआ, प्रस्तावित हुआ था और यह मार्ग तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से पंद्रहवीं शताब्दी ईसा पूर्व तक उपयोग में रहा था। मध्य एशिया के क्षेत्र के देशों के साथ सहयोग बढ़ाने के लिए शुरू की गई जो इनिशिएटिव है उन इनिशिएटिव की बात करें तो भारत की कनेक्ट सेंट्रल एशिया नीति, भारत की कनेक्ट सेंट्रल एशिया नीति 2012 मध्य एशिया क्षेत्र के साथ सहयोग बढ़ाने हेतु एक व्यापक पहल है। यह राजनीतिक, आर्थिक सुरक्षा और सांस्कृतिक सहयोग को बढ़ावा देने वाला एक व्यापक ढांचा है। दूसरा, भारत अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारा विकसित कर रहा है और अश्गाबात समझौते का सदस्य बन गया है। जो अश्गाबात समझौता है इसका सदस्य कब बना भारत? 3 फरवरी 2018 को भारत इसमें शामिल हो गया, इसका सम, इसका सदस्य बन गया है। और यह समझौता हुआ कब था? तो 25 अप्रैल 2011 को हुआ था। और यह समझौता किस संदर्भ में? तो मध्य एशिया व फारस की खाड़ी के बीच वस्तुओं की आवाजाही को सुगम बनाने वाला यह एक अंतर्राष्ट्रीय परिवहन एवं पारगमन गलियारा है। इसके अतिरिक्त जनवरी 2022 में प्रथम भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन में अफगानिस्तान और चाबहार बंदरगाह परियोजना पर संयुक्त कार्य समूहों की घोषणा की गई थी। इसके अतिरिक्त भारत जो है तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, भारत तापी पाइपलाइन का हिस्सा है। तापी में टी जो है तुर्कमेनिस्तान के लिए इस्तेमाल होता है, न कि तजाकिस्तान के लिए।
आगे बढ़ते हैं। दिल्ली उच्च न्यायालय ने एक महिला को उसके तैंतीसवें थर्टी थ्री सप्ताह के गर्भ को समाप्त करने की अनुमति दी है। देखिए, उच्च न्यायालय ने मेडिकल बोर्ड की सलाह को अस्वीकार करते हुए भ्रूण में प्रमस्तिष्कीय सेरेब्रल विकारों के आधार पर गर्भपात की अनुमति दी। न्यायालय ने कहा कि बच्चे को जन्म देना महिला की इच्छा पर निर्भर है। गर्भ का चिकित्सीय समापन एमटीपी अधिनियम 1971 में 24 सप्ताह तक के गर्भ को समाप्त करने की अनुमति दी गई है। इस अवधि के बाद केवल भ्रूण में गंभीर विकारों के आ, के मामले में ही गर्भ समाप्ति की अनुमति दी गई है। हाल ही में एक महत्वपूर्ण निर्णय में उच्चतम न्यायालय ने सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अविवाहित महिलाओं को भी उनके 20 से 24 सप्ताह के गर्भ का सुरक्षित और कानूनी तरीके से गर्भपात कराने का अधिकार है। राज्य या केंद्र शासित प्रदेश द्वारा गठित मेडिकल बोर्ड यह तय करता है कि 24 सप्ताह के गर्भ को समाप्त किया जा सकता है या नहीं। ध्यान रखिएगा, राज्य या केंद्र शासित प्रदेश द्वारा गठित मेडिकल बोर्ड यह तय करता है। गर्भपात जो है नैतिक दृष्टिकोण से बहस का विषय रहा है। भारतीय कानून एक महिला को गर्भधारण के लंबे समय के बाद भी गर्भपात कराने का के अधिकार को मान्यता देती है। इसमें दो दृष्टिकोण है, एक माता पर केंद्रित है, एक बच्चे के जीवन पर केंद्रित है। माता के, माता पर केंद्रित जो है इसे प्रो चॉइस मूवमेंट कहते हैं। इसके तहत एक महिला को अपने शरीर पर पूरा अधिकार है। जन्मजात दोष बच्चे के लिए घातक हो सकते हैं या आजीवन पीड़ा का कारण बन सकते हैं। इससे माता पिता आजीवन दुखी रह सकते हैं और उस बच्चे का जीवन भी क्या होगा, एक तरीके से काफी कष्टप्रद रहेगा। तीसरा पॉइंट, राज्य महिलाओं की आयु नाबालिग और मानसिक स्वास्थ्य को नजरअंदाज नहीं कर सकता है। हो सकता है कि महिला ना, जो महिला हो वह नाबालिग हो, लड़की। इसके अतिरिक्त किसी भी बच्चे को अवांछित रूप से जन्म नहीं दिया जाना चाहिए। ये तो माता के पर केंद्रित दृष्टिकोण है। वहीं बच्चे के जीवन पर केंद्रित जो दृष्टिकोण है प्रो लाइफ मूवमेंट, इसमें क्या है कि भ्रूण के जीवन के अधिकार की रक्षा की जानी चाहिए। उन्नत प्रौद्योगिकी से भविष्य में जन्मजात विकारों को ठीक किया जा सकता है। यह मानवता के खिलाफ है। साथ ही यह राज्य का दायित्व है कि वह भ्रूण सहित सभी के जीवन की रक्षा करे। आगे बढ़ते हैं। देश की कई लिगेसी लैंडफिल साइट्स के लिए स्वच्छ भारत मिशन 2.0 के तहत अभी तक कोई उपचार योजना प्रस्तुत नहीं की गई है। देखिए, ये जो लिगेसी लैंडफिल साइट्स है या अपशिष्ट है, ये क्या होते हैं पहले इसको देख लीजिए। तो देखिए, लैंडफिल साइट्स पर पुराना अपशिष्ट जो तीन महीने से अधिक समय तक पड़ा रहता है उसे लिगेसी डंप साइट माना जाता है। ठीक है, उसे लिगेसी डंप साइट माना जाता है। तो ऐसे जो लैंडफिल हैं जहां पर जो अपशिष्ट तीन महीने से अधिक समय तक पड़ा रहता है वो लिगेसी लैंडफिल साइट्स होंगे। तो इन्हीं के संबंध में यह चीज कही गई है। देखिए, देश की 1080 लिगेसी लैंडफिल साइट्स के लिए स्वच्छ भारत मिशन 2.0 जो कि अक्टूबर 2019 में प्रारंभ की गई थी, तो इसके तहत अभी तक कोई उपचार योजना प्रस्तुत नहीं की गई है। इनमें से पाँच सौ इक्यानवे, five hundred ninety one landfill site जो है पाँच राज्यों कर्नाटक, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश और तेलंगाना में स्थित है। स्वच्छ भारत मिशन 2.0 का लक्ष्य अपशिष्ट मुक्त, अपशिष्ट मुक्त शहर का निर्माण करना है और वर्ष 2026 तक सभी लिगेसी लैंडफिल साइट्स का 100% उपचार करना है। यह मिशन नगर पालिकाओं के लिए लिगेसी लैंडफिल के जैव उपचार के लिए कार्य योजना प्रस्तुत करना अनिवार्य बनाता है। साथ ही इन साइट्स को साफ करने के बाद उपचारित भूमि के वैकल्पिक उपयोग के लिए योजनाओं को तैयार करना भी आवश्यक बनाता है। जैव उपचार क्या है? जैव उपचार सूक्ष्म जीवों के माध्यम से जैविक अपशिष्ट को निम्नीकृत, जैविक अपशिष्ट को निम्नीकृत करने की प्रक्रिया है। इसके लिए डंप साइट में जैविक इनोकुलम को मिलाया जाता है। लिगेसी अपशिष्ट के बारे में बात करें तो लैंडफिल साइट पर पुराना अपशिष्ट जो तीन महीने से अधिक समय तक पड़ा रहता है उसे लिगेसी डंप साइट माना जाता है। भारत में तीन हजार से अधिक डंप साइट्स का उपचार करने या उन्हें स्थायी रूप से समाप्त करने की आवश्यकता है। अवैज्ञानिक रूप से निर्मित लैंडफिल लीचेट्स पैदा करते हैं। साथ ही ये मीथेन जैसी ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन करते हैं तथा भूजल प्रदूषित करते हैं। लीचेट्स क्या होते हैं? लीचेट गीले अपशिष्ट से निकलने वाला एक तरल जहरीला पदार्थ होता है। लिगेसी अपशिष्ट के उपचार के लिए जो उपाय हैं उन उपायों की बात करें तो पहला है वैज्ञानिक कैपिंग। वैज्ञानिक कैपिंग में क्या होता है? वैज्ञानिक रूप से निर्मित लैंडफिल जो इंजीनियर्ड लैंडफिल है या सैनिटरी लैंडफिल है पर इस तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है। लैंडफिल कैंपिंग में आमतौर पर अपशिष्ट पदार्थों के ऊपर मृदा की परत चढ़ाई जाती है ताकि अपशिष्ट में वर्षा जल या सतह के पानी के प्रवेश की मात्रा को कम किया जा सके। वहीं दूसरा है लैंडफिल माइनिंग या बायोमाइनिंग। अपशिष्ट पदार्थों से पुनर्चक्रण योग्य एवं राजस्व पैदा करने वाले हिस्सों को निकाल लिया जाता है। इस तकनीक में जैव उपचार पद्धति का उपयोग किया जाता है। आगे यहाँ बात करते हैं लिगेसी अपशिष्ट के घटक क्या है, संभावित उपयोग उसका क्या है और संभावित पर्यावरणीय एवं स्वास्थ्य संबंधी खतरे क्या हैं। तो पहला जो है घटक इसका है मृदा जैसे जो महीन पदार्थ है, इनका क्या कर सकते हैं? अर्थ फिलिंग अर्थात मिट्टी भराव के रूप में इसका इस्तेमाल हो सकता है। सड़क निर्माण सामग्री के रूप में इस्तेमाल के अलावा निर्माण उद्योग में चिकनी मिट्टी के विकल्प के तौर पर उपयोग किया जा सकता है। इससे इससे संबंधित जो पर्यावरणीय या स्वास्थ्य संबंधित खतरा है वो क्या है? इसमें रिसाव योग्य भारी धातुएँ और जैविक पदार्थ मौजूद होते हैं। दूसरा जो अब इसका घटक है वह है अपरिष्कृत अक्रिय पदार्थ, इनर्ट जिसे शॉर्ट में कहते हैं। निचले भूखंडों को भरने में और निर्माण व विध्वंस अपशिष्ट प्रसंस्करण उद्योग में एग्रीगेटर के रूप में उपयोग किए जाते हैं। इसका नुकसान क्या है? ये रिसाव, आसपास संक्रमण फैलाना इत्यादि, इससे खतरे हैं। तीसरा है स्क्रैप पॉलीमरिक दहनशील पदार्थ, रिफ्यूज डिराइव्ड फ्यूल और सड़क निर्माण उपयोग, निर्माण में इसका उपयोग किया जा सकता है। इसका खतरा क्या है, मतलब इसका दुष्प्रभाव क्या है? अपशिष्ट में मौजूद अक्रिय पदार्थ राख और सल्फर प्रदूषण फैलाते हैं। खतरनाक पदार्थ की बात करते हैं जो इसका एक घटक है, वो इनका उपयोग कहाँ कर सकते हैं? वैज्ञानिक लैंडफिल में डाला जा सकता है, जहाँ प्रासंगिक प्रासंगिक उपयोग वहाँ पर संभव है इसका। तो वैज्ञानिक लैंडफिल या सैनिटरी जो लैंडफिल है वहाँ पे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका दुष्प्रभाव यह है कि सही तरीके से निपटान नहीं किया गया तो कई पर्यावरणीय खतरे पैदा हो सकते हैं इससे। आगे बात करते हैं इसमें खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ ने काली मृदा की वैश्विक स्थिति शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट के अनुसार काली मृदा जो है खनिजों से समृद्ध होती है, इसकी ऊपरी सतह काली है, काली और यह जैविक कार्बन से समृद्ध होती है। यह कार्बन कम से कम 25 सेंटीमीटर गहराई तक होती है। इस मृदा का काला रंग कार्बनिक पदार्थ के संचय का परिणाम है जो कि घास वाली वनस्पतियों के सड़ने से उत्पन्न होता है। काला रंग बनने की इस प्रक्रिया को मेलेनाइजेशन कहा जाता है, मेलेनाइजेशन कहा जाता है। काली मृदा की स्थिति की बात करें तो विश्व भर में काली मृदा का विस्तार 725 मिलियन हेक्टेयर भूमि पर है, जो वैश्विक मृदाओं का 5.6 परसेंट है। साथ ही इसमें विश्व की मृदा जैविक कार्बन का 8.2 प्रतिशत हिस्सा मौजूद है। भारत में काली मृदा का विस्तार अधिकतर दक्कन के पट, लावा पठार एवं मालवा के पठार पर है। दक्कन के लावा पठार और मालवा के पठार पर है। देश में यह मृदा गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और मध्य प्रदेश में पाई जाती है। कहाँ पे? तो कहाँ पाई जाती है ये ध्यान रखिएगा, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और मध्य प्रदेश में। काली मृदा के समक्ष जो खतरे हैं वो क्या है? काली मृदा में कार्बनिक पदार्थों का ह्रास हो रहा है। ऐसा प्राकृतिक भूखंडों को कृषि भूमि में परिवर्तित करने एवं काली मृदा पर की जाने वाली कृषि संबंधी गतिविधियों के निरंतर कुप्रबंधन की वजह से हो रहा है। दूसरा, पूर्ववर्ती घास भूमियों की काली मृदा में वायु अपरदन एक विशेष समस्या है। ऐसा इसलिए क्योंकि इस प्रकार की मिट्टी में शुष्क जलवायु वायु अपरदन की उच्च दर के प्रति स्वाभाविक रूप से अति संवेदनशील होती है। सुझाव क्या दिए गए हैं? घास के मैदान वन और आर्द्रभूमि वनस्पति के अंतर्गत, घास के मैदान वन और आर्द्रभूमि वनस्पति के अंतर्गत काली मृदा पर प्राकृतिक वनस्पति आवरण का संरक्षण किया जाना चाहिए। दूसरा है, कृषि के अंतर्गत आने वाली काली मृदा के लिए संधारणीय मृदा प्रबंधन प्रणाली को अपनाने की जरूरत है। काली मृदा कई मामलों में लाभकारी है। तो कैसे? खाद्य सुरक्षा के संबंध में यह मृदा जैविक पदार्थ जैविक पदार्थ युक्त और उर्वर है। मृदा संरचना इसकी बेहतर होती है। किसान की आय में से जब ये ज़्यादा उर्वर होगी तो इससे पैदावार अधिक अच्छी होगी, तो आय में वृद्धि होगी। मानव कल्याण के संबंध में तो पौष्टिक खाद्य उपलब्ध कराती है। इसमें जो हम पैदावार करते हैं वो पौष्टिक होता है। लोक संस्कृति को समृद्ध करती है, वैकल्पिक आजीवक आजीविका प्रदान करती है।
खेती के रूप में। पर्यावरण के संदर्भ में देखें तो पारिस्थितिक तंत्र सेवाएं प्रदान करती है। कैसे? मृदा जैविक कार्बन प्रच्छादन सिक्वेस्ट्रेशन में सहायक है ये, मतलब एक तरीके से कार्बन कैप्चरिंग में ये सहायक है। मृदा की जैव विविधता को बनाए रखता है, उर्वरता को बनाए रखती है, जल भराव और मृदा सघनता को कम करती है। वहीं जलवायु परिवर्तन शमन और अनुकूलन के संबंध में बात करें तो मृदा को सूखा और बाढ़ सहिष्णु बनाने में मदद करती है। ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में संतुलन स्थापित करती है, वैश्विक ताप वृद्धि को कम करती है, मृदा जैविक पदार्थ भंडारण की उच्च क्षमता है इसमें। आगे देखते हैं इसमें पर्यावरणीय प्रभाव की स्व रिपोर्टिंग हेतु कंपनियों के लिए मानक के संशोधित मसौदे को जो है मंजूरी दी गई है। Global sustainability standards board GSSB ने जनता के सुझाव लेने के लिए यह मसौदा जारी किया है। Global sustainability standard board global reporting initiative biodiversity standard की एक मानक निर्धारण संस्था है। जीआरआई एक वैश्विक गैर लाभकारी संस्था है या व्यवसायों को उनकी गतिविधियों से जैव विविधता पर पड़ने वाले प्रभाव के प्रति उत्तरदायी बनाने में मदद करने का कार्य करती हैं। जीआरआई ग्लोबल रिपोर्टिंग इनिशिएटिव मानकों को इस प्रकार से डिजाइन किया गया है कि संगठन जो है, यह संगठन अर्थव्यवस्था, पर्यावरण और समाज पर उनके द्वारा, मतलब जो संगठन है उनके द्वारा डाले गए प्रभाव की रिपोर्टिंग कर सके। जैव विविधता पर ग्लोबल रिपोर्टिंग इनिशिएटिव प्रकटीकरण डिस्क्लोजर को अंतिम बार वर्ष 2006 में संशोधित किया गया था। संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता कन्वेंशन ने 2020 के बाद वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क को अपनाया है। यह सभी संबंधित हितधारकों के लिए जैव विविधता की बहाली हेतु सामूहिक प्रतिबद्धताओं को परिभाषित कर, करेगा। साथ ही ये मानक इस फ्रेमवर्क के कार्यान्वयन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। प्रमुख प्रस्ताव क्या है? संपूर्ण आपूर्ति श्रृंखला में रिपोर्टिंग दिखाई देनी चाहिए। संगठनों को उनकी गतिविधियों के सबसे बड़े प्रभावों की ओर ध्यान देने में सहायता करनी चाहिए। जो संगठन जो आप क्या कह सकते हैं उद्योग धंधे हैं उनको जैव विविधता जो व्यवसाय इत्यादि कर रहे हैं उनके बारे में, जैव विविधता के नुकसान के लिए उत्तरदायी कारकों को सामने लाने के लिए नए प्रकटीकरणों को शामिल किया जाना चाहिए। जैव विविधता से संबंधित मानवाधिकारों के प्रभावों को सामने लाने हेतु आवश्यकताओं को जोड़ा जाना चाहिए। साथ ही स्थान विशेष का डेटा प्राप्त करने पर बल दिया जाना चाहिए। इससे व्यवसायों को कार्यस्थलों के संबंध में पारदर्शी बनाया जा सकेगा। जैव विविधता सभी स्रोतों से सजीवों की भिन्नता होती है। इन स्रोतों में स्थलीय, समुद्री और अन्य जलीय पारिस्थितिक तंत्र तथा इकोलॉजिकल कॉम्प्लेक्स जिसके वे भाग हैं आते हैं। इसमें प्रजातियों के भीतर, प्रजातियों के मध्य और पारिस्थितिक तंत्र की विविधता शामिल है। इस प्रकार जैव विविधता में विविधता के तीन घटक शामिल हैं, जीन के स्तर पर, प्रजातियों के स्तर पर और पारिस्थितिक तंत्र के स्तर पर। आगे बात करते हैं अगला है, भारत के प्रधानमंत्री ने रोम, इटली, इटली के रोम की राजधानी रोम में एफएओ अर्थात संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन के मुख्यालय में अंतर्राष्ट्रीय मिलेट्स वर्ष के उद्घाटन समारोह को संबोधित किया है। देखिए, प्रधानमंत्री ने प्लड के लॉन्च के लिए संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन को बधाई दी है। उन्होंने मिलेट्स को भविष्य के लिए पसंदीदा भोजन बनाने की आवश्यकता पर भी बल दिया है। वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मिलेट्स वर्ष घोषित करने के भारत के प्रस्ताव को संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 2021 में स्वीकार किया था। अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष 2023 खाद्य सुरक्षा और पोषण में मिलेट्स के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाएगा। मिलेट्स ऐसे मोटे अनाज जो होते हैं को लोकप्रिय रूप से पोषक अनाज के रूप में जाना जाता है या छोटे दानों वाले अनाज वाले अनाजों जो कि पोएसी कुल के होते हैं का एक विविध समूह है। इसमें ज्वार, बाजरा, रागी आदि शामिल हैं। या भारत के अलग अलग क्षेत्रों की देसी प्रजातियां हैं। यह सूक्ष्म पोषक तत्वों के समृद्ध स्रोत होते हैं। इनमें सात से बारह परसेंट प्रोटीन, दो से पाँच परसेंट वसा, पैंसठ से पचहत्तर परसेंट कार्बोहाइड्रेट और दस से सॉरी पंद्रह से बीस परसेंट डाइटरी फाइबर होते हैं। हरित क्रांति के आगमन, हरित क्रांति उन्नीस सौ साठ के दशक में आती है, तो हरित क्रांति के आगमन के साथ मिलेट्स केवल चारे की फसल बनकर रह गए थे। उल्लेखनीय है कि हरित क्रांति में गेहूं और चावल की फसलों पर सर्वाधिक बल दिया गया था। हालांकि भारत अभी भी विश्व का बीस प्रतिशत मिलेट्स उत्पादित करता है। मिलेट्स को बढ़ावा देने के लिए की गई पहलों की बात करें तो वर्ष 2018 में राष्ट्रीय मिलेट वर्ष बनाया गया था। मिलेट वर्ष मनाया गया था 2018 में। मिलेट्स की खेती करने वालों को प्रोत्साहित करने के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य में वृद्धि की गई है एमएसपी, एमएसपी में। सक्षम आंगनवाड़ी और पोषण 2.0 के तहत मध्याह्न भोजन योजना में सप्ताह में कम से कम एक बार मिलेट्स की आपूर्ति को अनिवार्य किया गया है। अब मिलेट्स के लाभ को देखें उपभोक्ताओं के संदर्भ में, किसानों के संदर्भ में और परितंत्र के संबंध में, इकोसिस्टम के। तो उपभोक्ताओं के दृष्टिकोण से देखें तो ग्लूटेन मुक्त, ये जो होता है सेलिएक रोगियों के लिए फायदेमंद होता है, तो ग्लूटेन मुक्त होता है। टाइप टू मधुमेह, गैस्ट्रिक अल्सर या कोलन कैंसर से बचाते हैं। प्रोबायोटिक खाद्य पदार्थ हैं, कब्ज और गैस जैसी समस्याओं को दूर करते हैं, एनीमिया, यकृत के विकार तथा अस्थमा के प्रभाव को कम करते हैं इत्यादि। वहीं किसानों के संदर्भ में देखें तो ये चरम मौसम को सहने में सक्षम होते हैं, अतः इसकी खेती कम जोखिमपूर्ण होती है। उर्वरक एवं कीटनाशक जैसे आगतों की कम आवश्यकता होती है, अंतर फसल एवं मिश्रित फसल के रूप में भी उगाए जा सकते हैं इत्यादि। वहीं पारितंत्र के दृष्टिकोण से देखें तो संधारणीय उपयोग एवं उत्पादन को बढ़ावा देते हैं, जलवायु संबंधी कार्रवाइयों में सहायता करते हैं, भुखमरी को समाप्त करने के प्रयासों में सहयोग करते हैं, अच्छे स्वास्थ्य एवं कल्याण को प्रोत्साहित करते हैं। इस प्रकार के कई सारे लाभ इनसे होते हैं। अब जो सुर्खियों में रहे महत्वपूर्ण करंट अफेयर रहे हैं संक्षिप्त रूप में उनको देखते हैं। जलीकट्टू के बारे में बात करें तो उच्चतम न्यायालय के संविधान पीठ पशु क्रूरता निवारण तमिलनाडु संशोधन अधिनियम 2017 और इसके नियमों को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई कर रही है। यह कानून जलीकट्टू खेल को जारी रखने की अनुमति प्रदान करता है। उल्लेखनीय कि उच्चतम न्यायालय ने वर्ष 2014 में जलीकट्टू पर प्रतिबंध लगा दिया था। इस खेल के समर्थकों का दावा है कि यह संविधान के अनुच्छेद उनतीस वन, ट्वेंटी नाइन वन के तहत सांस्कृतिक अधिकारों का हिस्सा है।
जलीकट्टू का आयोजन पोंगल त्यौहार के अवसर पर किया जाता है। इस खेल में बैलों को वश में करने का प्रयास किया जाता है। हालांकि यह एक हिंसक यह एक हिंसक खेल माना जाता है। आगे बात करते हैं ई संजीवनी राष्ट्रीय टेली टेली मेडिसिन सेवा के बारे में। तो ई संजीवनी ने आठ करोड़ टेली परामर्श का आंकड़ा पार कर लिया है। यह एक राष्ट्रीय टेली टेली मेडिसिन सेवा है जिसे कब प्रारंभ किया गया था? फरवरी 2021 में। फरवरी 2021 में। इसमें एक डिजिटल प्लेटफॉर्म का उपयोग किया जाता है जो चिकित्सक के पास जाकर परामर्श लेने के पारंपरिक तरीके का एक विकल्प प्रदान करता है। आप ऑनलाइन फॉर्म में ही आप डॉक्टर से कंसल्ट इसमें इसके माध्यम से कर सकते हैं। यह केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की ई स्वास्थ्य पहल है। यह दुनिया का सबसे बड़ा सरकारी स्वामित्व वाला टेलीमेडिसिन प्लेटफॉर्म है। ई संजीवनी आयुष्मान भारत डिजिटल स्वास्थ्य मिशन का एक भाग है। इसके दो कार्य क्षेत्र शामिल हैं इसमें। पहला ई संजीवनी आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र। ये केंद्र आयुष्मान भारत योजना के लाभार्थियों को टेली परामर्श सहायता प्रदान करके ग्रामीण शहरी डिजिटल स्वास्थ्य में मौजूद अंतराल को समाप्त करने का प्रयास करते हैं। दूसरा ई संजीवनी ओपीडी, इसके अंतर्गत ग्रामीण और शहरी दोनों ही क्षेत्रों के नागरिकों को समान रूप से सेवाएं प्रदान की जाती हैं। आगे बात करते हैं कॉलिंग नेम प्रेजेंटेशन के बारे में। सी एन ए पी यह भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ट्राई द्वारा जारी एक परामर्श पत्र है। इसका उद्देश्य टेली मार्केटर्स और अन्यों से आने वाली कॉल्स की पहचान करने तथा उनके बारे में सूचना आधारित विकल्प लेने में टेलीफोन ग्राहकों को मदद करना है या उनकी मदद करना है। यह Truecaller, Bharat caller ID, anti spam आदि की तरह है। यह जो है, यह Truecaller, Bharat caller ID और एंटी स्पैम आदि की तरीके से कार्य करेगा कॉलिंग नेम प्रेजेंटेशन। इसकी आवश्यकता क्यों है? यह रोबो कॉल, स्पैम कॉल और धोखाधड़ी वाले ग्राहकों कॉल से ग्राहकों को बचाएगा। इसमें चुनौतियां क्या है? इससे निजता से जुड़े हुए मुद्दे उभर सकते हैं। स्ट्रेप्टोकोकल संक्रमण के बारे में बात करें तो यह एक जीवाणु जनित बैक्टीरिया से होने वाला संक्रमण है। इसे गले में सूजन और दर्द का कारण बनता है। यह आमतौर पर समूह ए स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया के कारण होता है। यह संक्रमण आमतौर पर पाँच से पंद्रह वर्ष की आयु के बच्चों में अधिक देखा जाता है। इसके लक्षण क्या हैं? ज्वर, टॉन्सिल्स में सूजन, सिर दर्द, दाने, मुंह के अंदर चकत्ते इत्यादि। संक्रमण के कारण होने वाली बीमारियों में इम्पेटिगो, स्कॉर्लेट फीवर और स्ट्रेप थ्रोट इत्यादि शामिल हैं। आगे बात करते हैं जैट चैट जीपीटी के बारे में। चैट जीपीटी, तो जैट चैट जीपीटी क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित एक मॉडल है। यह संवाद करने में सक्षम है। यह मानव की तरह प्रश्नों का उत्तर दे सकता है। इसे open AI artificial intelligence company ने बनाया है। इसकी विशेषताएं क्या है? यह अनुवर्ती प्रश्नों, फॉलो अप क्वेश्चंस का जवाब दे सकता है। मतलब एक प्रश्न पूछेंगे, उसके बाद से आप दूसरा उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछेंगे तो ये उनका जवाब दे सकता है। अपनी गलतियों को स्वीकार कर सकता है, गलत पूर्व कथन को चुनौती दे सकता है और अनुचित अनुरोधों को अस्वीकार कर सकता है। इस मॉडल को यह पूर्वानुमान लगाने के लिए प्रशिक्षित किया गया है कि आगे क्या होगा। यही कारण है कि तकनीकी रूप से चैट जीपीटी के साथ बातचीत की जा सकती है। यह model generative pre train transform three GPT three पर आधारित है। जीपीटी थ्री एक प्रकार का कंप्यूटर भाषा मॉडल है। यह इनपुट के आधार पर मानव के समान टेक्स्ट निर्मित करने के लिए डीप लर्निंग तकनीकों पर निर्भर करता है। पैथो डिटेक्ट टीएम किट, तो देखिए पैथो डिटेक्ट टीएम किट भारत की पहली स्वदेशी स्वदेशी टीबी या तपेदिक या क्षय रोग जिसे कहते हैं डिटेक्शन किट है। इसे पुणे स्थित माई माई लैब ने बनाया है। इस किट को केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन, टीबी विशेषज्ञ समिति और भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद से स्वीकृति मिल गई है। ध्यान रखिएगा पैथो डिटेक्ट टीएम क्या है, तो ये आपका भारत की पहली स्वदेशी टीबी डिटेक्शन किट है। इस किट के द्वारा किया गया एकल टेस्ट किसी भी व्यक्ति में टीबी अथवा मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट का पता लगा सकता है। यह किट कुशल रूप से स्वचालित है। यह टेस्ट करने के लिए उच्च विशेषज्ञता की आवश्यकता को कम करती है। इसके लिए किसी खास विशेषज्ञता की आवश्यकता नहीं है। इस किट को भारतीय परिस्थितियों में कमरे के तापमान पर संग्रहित किया जा सकता है। इसकी लागत कम है, साथ ही इसके संचालन के लिए विशेष बुनियादी ढांचे की आवश्यकता नहीं होती है। टू अफ्रीका पल्स के बारे में बात करें तो मेटा, जो फेसबुक का नया नाम है, मेटा भारत में टू अफ्रीका पल्स का विस्तार करने के लिए भारतीय एयरटेल के साथ, एयरटेल के साथ साझेदारी करेगी। टू अफ्रीका पल्स समुद्र के नीचे बिछाई जाने वाली दुनिया की सबसे लंबी केबल प्रणालियों में से एक है। तो ध्यान रखिएगा, टू अफ्रीका पल्स क्या है, ये कम्युनिकेशन के लिए समुद्र के नीचे बिछाई जाने वाली एक केबल प्रणाली है। यह प्रणाली अफ्रीका, एशिया और यूरोपीय देशों को आपस में जोड़ेगी। एक बार पूर्ण हो जाने के बाद यह प्रणाली कुल तीन बिलियन लोगों को कनेक्टिविटी प्रदान करेगी। साथ ही यह भारत में फिक्स्ड लाइन ब्रॉडबैंड का इंटरनेट की कनेक्टिविटी में भी सुधार करेगी। भारतीय नौसेना क्रेस्ट के बारे में बात करें तो राष्ट्रपति ने भारतीय नौसेना के लिए प्रेसिडेंट्स स्टैंडर्ड एंड कलर तथा भारतीय नौसेना क्रेस्ट के एक नए डिजाइन को मंजूरी दी है। क्रेस्ट में संशोधन अशोक संशोधन जो है वो अशोक सिंह जो जो सिंह शीर्ष है उसके नीचे के फाउल एंकर को क्लियर एंकर में बदलने के लिए किया गया है। इसमें आदर्श वाक्य शो नो वरुण जो है, शो नो वरुण अशोक सिंह शीर्ष के नीचे अंकित है। इस वाक्य का आह्वान वेदों में भी किया गया। इसका अर्थ होता है महासागर के देवता हमारे लिए शुभ हों। योगिंदर के अलग की बात करते हैं, इनका हाल ही में इनकी मृत्यु हुई 2022 में। इनका जन्म पाकिस्तान के पंजाब में स्थित, जो पाकिस्तान का जो पंजाब है वहां के चकवाल में हुआ है। इन्होंने भारतीय और विदेशी विश्वविद्यालयों में अर्थशास्त्र विषय का अध्यापन कार्य किया था। वह जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय जेएनयू के कुलपति भी रहे थे। वह राज्यसभा के सदस्य के रूप में भी अपनी सेवाएं दे चुके हैं। वे वर्ष 1979 में इनके नेतृत्व में एक टास्क फोर्स का गठन किया गया था। इसे अलग समिति कहा जाता है। क्या अलग समिति का नाम आपने सुना होगा, तो अलग समिति वो योगेंद्र के अलग के अध्यक्षता में बनाया गया था। इस टास्क फोर्स ने पहली बार कैलोरी आवश्यकताओं के आधार पर निर्धनता संबंधी अनुमान तैयार किए थे। तो गरीबी रेखा के निर्धारण संबंधित जो मानक तैयार किए थे उसमें अलग अलग समिति भी का भी अपना एक योगदान रहा है। उन्होंने वर्ष 2006 से 2012 तक institute of rural management Anand के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था। आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं स्पंज विरंजन के बारे में। इस साल न्यूजीलैंड के दक्षिणी समुद्र तट पर अब तक की सबसे बड़ी स्पंज विरंजन की घटना देखी गई है। स्पंज क्या होते हैं? ये घने संरंध्र संरंध्र युक्त, जैसे यहाँ फिगर में दिखाया गया है, ये पोरस होते हैं, वह कंकाल वाले साधारण जलीय जीव होते हैं। इनके हैबिटेट के बारे में बात करें तो दुनिया भर में मौजूद प्रवाल भित्तियों में पाए जाते हैं। विशेषताएं इनकी क्या है? स्पंज जल की बड़ी मात्रा को शुद्ध कर सकते हैं। ये भोजन के लिए छोटे खाद्य कणों पर निर्भर होते हैं। ये कार्बन को जल स्तंभ के जरिए समुद्र के नितल तक ले जाते हैं, जहां इस कार्बन को वहां पाए जाने वाले अकशेरुकीय जीव ग्रहण कर लेते हैं। स्पंज केकड़ों, झींगों और स्टारफिश जैसी प्रजातियों को आवास प्रदान करते हैं। खतरा क्या है इनके लिए? प्रवाल की तरह स्पंज को भी अधिक तापमान के कारण विरंजन का खतरा, ब्लीचिंग का खतरा होता है। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।